SURGUJA में टी एस सिंह ने चुनाव को लेकर दिया बयान। उन्होंने कहा कि इस बार चुनाव लड़ने का सही में मन नहीं है। महासमुंद में पलायन का खेल जारी, पढ़ाई छोड़कर भट्टे में काम कर रहे नाबालिग। अंबिकापुर में छियालीस किसानों को मिलेगी मुआवजा राशि, तीन सौ पचास किसानों की मुआवजा राशि है लंबित। SURGUJA में पुलिस की टीम ने बंधक बने मजदूरों को छुड़वाए, मजदूरों ने कलेक्ट्रेट को दिया धन्यवाद। अंबिकापुर में भू माफियाओं ने हड़पी जमीन, पीड़ित ने न्याय की गुहार लगाई है। नमस्कार, आप देख रहे हैं prime tv और मैं हूं आपके साथ नंदिनी यादव। वक्त हो चुका है छत्तीसगढ़ की खबरों का रुख करते हैं खबर की ओर। SURGUJA दौरे पर पहुंचे टी एस सिंह ने चुनाव लड़ने को लेकर अपने मन की बात कही दी। शहर के गांधी स्टेडियम में मीडिया से चर्चा करते हुए उन्होंने कहा कि इस बार चुनाव लड़ने का सही में मन नहीं है। वहीं अब तक जितने भी चुनाव हुए इसके पहले दो हज़ार आठ, दो हज़ार तेरह और दो हज़ार अठारह में भी मन नहीं था कि चुनाव लड़ना है, लेकिन इस बार चुनाव लड़ने का वैसा मन नहीं है जैसा पहले रहता था। वहीं इस बयान के बाद से सियासी पारा चढ़ गया है। अब देखना होगा कि स्वास्थ्य मंत्री टी एस सिंह देव आगामी विधानसभा चुनाव में लड़ते हैं या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा।
क्योंकि फैसला नहीं लिया है तो तब तक का इंतजार मेरे लिए भी, सबके लिए भी।
जनता कब तक इंतजार करे?
मैंने इस बार सही में मन नहीं बनाया, वरना अभी तक जितने चुनाव हुए हैं दो हज़ार आठ, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार अठारह, इसके पहले मन में भी था कि मन है लड़ने का, लोगों से पूछ के लड़ूंगा। इस बार वैसा मन नहीं है, लेकिन जो भी करूंगा पूछ के करूंगा।
अंबिकापुर व लखनपुर तहसील अंतर्गत अर्जित भूमि के प्रभावित गांव के छियालीस किसानों को मुआवजा राशि का जल्द वितरण किया जाएगा। बता दें कि लगभग तीन सौ पचास किसानों की तकनीकी कारणों से मुआवजे की राशि लंबित है। तो वहीं अंबिकापुर बिलासपुर एन एच सड़क का निर्माण लगभग पूर्ण हो चुका है। बता दें कि किसानों को अब तक मुआवजा नहीं मिला था, जिसकी किसान मांग कर रहे थे, जिसको लेकर किसान कलेक्ट्रेट जनदर्शन में आए थे और लंबित मुआवजा को लेकर मांग रखी थी। तो वहीं भारत सरकार सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय नई दिल्ली को खाता धारकों की जानकारी भेज दी गई है।
अंबिकापुर में नाबालिग से अपहरण और दुष्कर्म के मामले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि जामडीह निवासी दो युवक ने नाबालिग को जबरन बाइक पर बिठाया और उसके साथ दो दिनों तक दुष्कर्म की वारदात को अंजाम दिया था। वहीं परिजनों ने मामले की शिकायत सीतापुर थाने में की थी। शिकायत के बाद पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए नाबालिग को दो आरोपियों के चंगुल से छुड़ाकर परिजनों को सौंप दिया है और दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
अंतर्गत पीड़िता के द्वारा शिकायत दर्ज कराई गई कि इसके नाबालिग नातिन को जामडी निवासी विमलेश केस तथा रोहित मिंज के द्वारा अपहरण कर लिया गया है। इस पर तत्काल वरिष्ठ अधिकारी पुलिस महानिरीक्षक महोदय श्री रामगोपाल गर्ग, पुलिस अधीक्षक महोदया श्रीमती भावना गुप्ता के दिग्दर्शन पर तीन सौ तिरसठ तीन सौ छियासठ का अपराध पंजीबद्ध किया गया और अपराध सबूत पाए जाने पर पुनः तीन सौ छिहत्तर दो घ पॉक्सो एक्ट की धारा पाँच और छः के तहत अपराध विवेचना में विवेचना कार्रवाई की गई और दोनों अभियुक्तों को न्यायिक अभिरक्षा में भेज दिया गया।
महासमुंद जिले में पलायन का खेल काफी सालों से चल रहा है। ताजा मामला दूरस्थ गांव बुंदेली से है, जहां पर कुछ दबंग लोग अपनी मनमानी कर रहे हैं और सैकड़ों लोग मजदूरी करने को मजबूर हो गए। कई नाबालिग अपनी पढ़ाई छोड़कर भट्टे में काम कर रहे हैं। जानकारी मिली कि हर साल सैकड़ों लोग अपना घर छोड़कर परेशानी में दूसरे प्रदेश में काम करने के लिए जाते हैं। आलम यह है कि पीड़ित परिवार वाले प्रशासन से मजदूर के लापता होने, बंधक बनाने, शोषण का शिकार होने की शिकायतें करते हैं, लेकिन उनकी शिकायत नहीं सुनी जाती है। बुंदेली में ज्यादातर घरों में या तो ताला लगे हैं या फिर बुजुर्ग लोग घर में रह रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ ग्रामीणों का कहना है कि सालों से लोग सैकड़ों की तादाद में मजदूरी करने दूसरे प्रदेश जाते हैं और गायब हो जाते हैं, लेकिन श्रम विभाग और पुलिस उन्हें ढूंढने के लिए कोई कार्रवाई नहीं करती है।
मोहल्ले के बहुत लोग भट्टे चले गए हैं।
कितना वार्ड है यहाँ?
यहाँ बीस वार्ड हैं टोटल बुंदेली में।
कितने लोग जाते हैं?
लगभग वही डेढ़ दो सौ परिवार निकल जाते हैं भट्टे यहाँ से।
कहाँ जाते हैं?
यहाँ झारखंड, उत्तर प्रदेश मुख्य रूप से।
कौन ले जाता है इनको? कौन है सरदार इधर का?
इधर का आ, क्या बोलते पिथौरा से कोई है नाम तो
क्या नाम है?
नाम मेरे को नहीं पता उतना, लेकिन भट पिथौरा से ही ले जाते हैं।
अभी तो लगभग लगभग चले गए, हज़ार पलायन हो चुका है। अभी ये त्यौहार के बाद जस्ट पंद्रह सौ पलायन और हो जाएंगे।
क्यों पलायन करते हैं?
तो पलायन इसलिए करते हैं कि यहाँ रोजी कम है, यहाँ मजदूरी नहीं देते सरकार।
कौन लोग पलायन करा रहे हैं?
प्लान करा रहे हैं, भट्ठा वाले लोग करवा रहे हैं, सरदार लोग।
कहाँ के हैं सरदार लोग?
ये सरदार लोग हैं, खरियार रोड का है, पिथौरा का है, बागबाहरा का है, तेंदुकोना का है,
ये लोग ले जाते हैं।
ठकुरदिया का है।
प्रशासन कुछ करती है?
प्रशासन कुछ नहीं करता, नहीं छोकरे कुछ नहीं करता है।
सूचना मिली थी कि रॉयल बस में मजदूर लोग कहीं बाहर काम करने जा रहे हैं। सूचना के आधार पर हम लोग थाने के सामने बस को रोके और उसमें मजदूर का कमाने बाहर जाना पाया गया। तो श्रम विभाग के जो अधिकारी हैं, जिला अधिकारी राजपूत साहब, उनको सूचना दी गई आवश्यक कार्रवाई हेतु। उनके द्वारा फिर टीम भेजा गया, श्रम विभाग के लोग यहाँ पे आए हैं और जो मजदूर काम करने जा रहे हैं उनसे आवश्यक पूछताछ कर उनके द्वारा वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
हम मेरे को बताया पंचराम नेताम करके हैं, उसने बताया कि अजय नायक मतलब Raipur railway station bus station पे लेके जाना है करके। जी
ये अजय नायक आपके विभाग से रजिस्टर्ड है क्या ले जाने के लिए?
सर, वो उसको बताएंगे सर। सर
ये जो आपने नाम लिखा है मजदूरों का, ये सूची पहले आपके पास पहुंचनी चाहिए कि ये लोग जाएंगे।
जी
ये आपके सूची में है क्या?
हाँ, ये अभी मेरे को मालूम नहीं सर।
SURGUJA के कापू थाना क्षेत्र के मैनपाट मेहता पॉइंट से होकर कापू की ओर जाने वाले मार्ग पर स्थानीय लोगों को संदिग्ध हालात में एक जलती हुई कार मिली, जिसकी सूचना लोगों ने पुलिस को दी। मौके पर पहुंचे पुलिस ने कार पर पानी डालकर आग को बुझाया, तो वहीं कार में जलता हुआ नर कंगाल भी मिला, लेकिन घटना कैसे हुई यह सवाल बना हुआ है। बता दें कि फॉरेंसिक जांच के बाद ही कार मालिक के बारे में जानकारी मिल सकेगी।
जी, हमको लगभग ग्यारह बजे कापू पुलिस को जानकारी मिली, सूचना मिली कि मैनपाट और कापू के जो सरहदी क्षेत्र है, यहाँ पर घाट पर एक गाड़ी खड़ी है जो कि जल रही है और करीब से जाकर देखने पर उसमें गाड़ी में पीछे एक शव जो है वो भी संदिग्ध स्थिति में दिख रहा है। अभी फॉरेंसिक की टीम यहाँ पर मौके पर हमने बुला ली है और कापू थाने के साथ साथ धर्मजयगढ़ की भी टीम यहाँ पर है। मैनपाट के भी स्टाफ से हम सहयोग ले रहे हैं और इसमें हम अभी आगे की जांच कार्रवाई को आगे बढ़ा रहे हैं।
रायपुर में पुलिस ने वीडियो बनाकर लोगों को न्यू ईयर पर संदेश दिया है। वीडियो में पुलिस ने न्यू ईयर पर शराब पीकर सभी गाड़ी न चलाने का संदेश दिया है सभी को। साथ ही वीडियो में एक कार में सवार कुछ युवा को शराब खरीदते हुए दिखाया गया, जिसके बाद यूथ के पास तुरंत पुलिस पहुंचती है और उनसे पूछती है कि क्या वो शराब पी रहे हैं। युवा बोलते हैं कि नहीं, वो शराब सिर्फ खरीद रहे हैं, शराब तो वो घर में जाकर पार्टी पियेंगे। पुलिस के वहां से जाते ही वो यूथ सड़कों पर फर्राटे के साथ कार चलाते हुए सड़क हादसे का शिकार हो जाते हैं। इस वीडियो में रायपुर एस एस पी प्रशांत अग्रवाल का मैसेज आखिरी में है, जिसमें वो बोलते हैं कि आपकी ड्राइविंग स्किल कितनी भी अच्छी हो, लेकिन शराब पीकर गाड़ी चलाना मतलब मौत को दावत देना है।
SURGUJA से मानवता को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां दूध का पैसा न देने से लेट होने के कारण सनकी लोगों ने घर में घुसकर पूरे परिवार को लाठी डंडों से पीट दिया। साथ ही एक गर्भवती युवती को भी पीटा, जिससे युवती के पेट में पल रहे शिशु का गर्भपात हो गया, जिसके बाद युवती ने रिपोर्ट थाने में दर्ज कराई। पूरा मामला सीतापुर थाना अंतर्गत उलाकिया ग्राम पंचायत के बरबाला पारा का है। पीड़ितों की शिकायत पर पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी है।
जीजा लोग दूध ले रहे थे उसके पास, तो पैसा बचा था कुछ का दो हज़ार शायद, तो पैसा मांगने आया सुबह। फिर जीजा बोले कल निकाल के दे दूंगा बैंक से, अभी मेरे हाथ में पैसा नहीं है। तो गाली गलौज करने लगा। गया घर, फिर बुला के लाया उसके पापा, उसके भाई जो भी थे उनको बुला के लाया और सब बैठे थे हम लोग। अचानक आके फिर मारने लगे, तो मारने लगे, फिर पापा गए छुड़ाने, तो पापा को भी मारने लगे। फिर पापा के पास मैं गई, पापा को मार रहे थे, तो मैं बोली काहे मार रहे हो, तो एक बार मारा सूखा डंडा से तो हाथ को लगा, फिर दोबारा मारा तो मेरा पेट को लगा, फिर उसके बाद पेट दर्द चालू हुआ। पेट में पाँच महीना का बच्चा था मेरा और मैं मायके आई थी बस घूम, बच्चा मेरा नहीं बचा, पेट में ही ख़त्म हो गया।
तो दूध वाला सुबह आया था, तो बोली मेरा मम्मी की कल से निकाल के आधार कार्ड से पैसा दूंगी करके बोली। तो तुम लोग इतना नखरा कर रहे हो कर रहे हो करके ना अचानक का मेरा मम्मी जो डंडा पकड़ के चलती है उसको ना अचानक उठाया, मेरे को ना पीठ को मारा, मार के वो भाग गया मोटरसाइकिल को छोड़, मतलब कि मोटरसाइकिल में बैठ के।
का नारायण यादव का लड़का एवं नारायण यादव तीनों जो है तो दूध की पैसे की बात को लेकर मारपीट किए हैं, जिससे गंभीर चोटें एक महिला को आई है। तो लड़की का पेट में बच्चा था, जिसके संबंध में डॉक्टर द्वारा अभी रिपोर्ट नहीं आया है। आ जाने पर अग्रिम कार्रवाई इसमें की जाती है। अभी चार सौ बावन, दो सौ चौरानवे, पाँच सौ छः, तीन सौ तेईस, चौंतीस आगे और धाराएं जोड़ी जाएगी।
खबर ये SURGUJA से है, जहां पर दूध लेने को लेकर मारपीट किया गया है। पूरा मामला सामने आया है। बता दें, जहां दूध का पैसा देने में लेट होने से तीन सनकी लोगों ने घर में घुसकर पूरे परिवार को लाठी डंडों से पीट दिया। साथ ही गर्भवती युवती को भी पीटा, जिससे युवती के पेट में पल रहे शिशु का गर्भपात हो गया, जिसके बाद युवती ने रिपोर्ट थाने में दर्ज कराई। पूरा मामला सीतापुर थाना अंतर्गत उलाकिया ग्राम पंचायत के बरबहला पारा का है। पीड़ितों की शिकायत पर पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और जांच शुरू कर दी है।
पैसे न देने को, दूध के पैसे न देने को लेकर तीन दबंगों ने घर में आकर मारपीट किया है। पूरा मामला उलकिया ग्राम पंचायत के बरबला का सामने आ रहा है, जहां पर सरगुजा में जिला प्रशासन और पुलिस की टीम ने बंधक बने उन्नीस मजदूरों को महाराष्ट्र के बड्डी जिले से सकुशल वापस सरगुजा ले आई। सरगुजा आते ही मजदूरों के चेहरे पर खुशी देखने को मिली, वहीं परिजनों ने भी राहत की सांस ली। दरअसल सीतापुर ब्लॉक के नकना बीरी मकेला के उन्नीस मजदूरों को अधिक मजदूरियां लालच देकर महाराष्ट्र ले जाया गया था। वहां मजदूरों को बंधक बना लिया गया था। न तो मजदूरों को मजदूरी दी जा रही थी और न ही उनको घर वापस आने दिया जा रहा था। इसकी सूचना मजदूरों ने अपने परिजनों को दी। वहीं परिजनों ने वापस लाने जिला प्रशासन से गुहार लगाई थी, जिसके बाद मजदूरों को वापस लाने जिला प्रशासन और पुलिस की पांच सदस्यीय टीम का गठन महाराष्ट्र किया गया था। पांच सदस्य ने सकुशल उन्नीस मजदूरों को महाराष्ट्र से वापस सरगुजा ले आई है। वापस आते ही मजदूरों ने कलेक्ट्रेट को धन्यवाद दिया है।
हमन ला छोड़वा के महाराष्ट्र ले इस सरगुजा लाए बर इस कलेक्टर कलेक्टर साहब ला साहब ला धन्यवाद और एस पी मैडम के धन्यवाद।
अंबिकापुर में पूर्वजों की उपजाऊ जमीन में भूमाफियाओं ने फर्जी तरीके से अपने नाम कर लिया, जिसके बाद पट्टा बनवाकर बिक्री करने का मामला सामने आया है। जहां शासकीय कब्जे की भूमि को अंबिकापुर के देवेंद्र कुमार नामक व्यक्ति ने पटवारी और राजस्व अधिकारियों से मिलीभगत कर अपना नाम दर्ज करा लिया और भूमाफियाओं के माध्यम से जमीन की बिक्री करा दी। जिसके बाद शिवनारायण यादव ने आरोप लगाते हुए कहा कि उनके पूर्वजों के द्वारा शासकीय बंजर भूमि को खेती किसानी के लायक उपजाऊ बनाकर उस पर खेती किसानी कर अपना जीविका चला रहे थे। जिसके बाद जब फर्जी तरीके से भूमि की बिक्री की खबर शिवचरण को मिली तो उसके होश उड़ गए, जिसकी शिकायत शिवचरण ने जनदर्शन में की गई। पूरा मामला मैनपाट जनपद के नर्मदापुर क्षेत्र का है।
ज़मीन पे हमारे पापा के पापा उन्नीस सौ साठ से लगभग मतलब उस पर काबिज थे, खेती बाड़ी करते आ रहे हैं। उस पर हम लोग का मकान है और बाहरी लोगों द्वारा उस ज़मीन पे पट्टा बनवा के फर्जी तरीके से उसको बिक्री नामा करके बेच दिए हैं। और मेरे को पता चला तो मैं आज जन सुनवाई शिविर यहाँ ला के आवेदन दिया और हम बहुत परेशान हैं क्योंकि बहुत दिन हो गया उस ज़मीन पे हम मतलब बहुत सालों से हम उस पर काबिज करते आ रहे हैं, मतलब खेती बाड़ी करते आ रहे हैं।
महासमुंद में बंद किए गए रेलवे क्रॉसिंग को खोले जाने की मांग को लेकर लोगों ने धरना प्रदर्शन किया। बता दें कि ओवरब्रिज के लोकार्पण के बाद रेलवे क्रॉसिंग को बंद किए जाने से आम नागरिक नाराज है, तो वहीं रेलवे फाटक समाधीन समिति के बैनर तले ये चक्का जाम किया गया है। साथ ही जिला प्रशासन और रेलवे डी आर एम के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की गई, जिसके बाद मौके पर भारी संख्या में पुलिस बल पहुंच गई। वहीं नागरिकों का कहना है कि रेलवे क्रॉसिंग को फिर से नहीं खोला जाए तो रेल आंदोलन किया जाएगा। बता दें कि भेंट मुलाकात कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पंद्रह दिसंबर को इस ओवरब्रिज का लोकार्पण किया था। SURGUJA में सीतापुर थाना क्षेत्र में दो युवकों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि दो युवकों ने नाबालिग को बहला फुसला कर बाइक पर ले गए। उसके बाद दो दिनों तक नाबालिग के साथ दोनों युवक ने रेप किया। इसके बाद नाबालिग पीड़ित को छोड़ दिया। पीड़ित ने इसकी शिकायत थाने में दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है।
अंतर्गत पीड़िता के द्वारा शिकायत दर्ज कराई गई कि इसके नाबालिग नातिन को जामडी निवासी विमलेश केस तथा रोहित मिंज के द्वारा अपहरण कर लिया गया है। इस पर तत्काल वरिष्ठ अधिकारी पुलिस महानिरीक्षक महोदय श्री रामगोपाल गर्ग, पुलिस अधीक्षक महोदया श्रीमती भावना गुप्ता के दिग्दर्शन पर तीन सौ तिरसठ तीन सौ छियासठ का अपराध पंजीबद्ध किया गया और अपराध सबूत पाए जाने पर पुनः तीन सौ छिहत्तर दो घ पॉक्सो एक्ट की धारा पाँच और छः के तहत अपराध विवेचना में विवेचना कार्रवाई की गई और दोनों अभियुक्तों को न्यायिक अभिरक्षा में भेज दिया गया।
आज के लिए छत्तीसगढ़ की खबरों में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।